आज का यह वीडियो सब के लिए नहीं है। यह वीडियो उनके लिए है जो उस तरह के वीडियोज देखते हैं जिनको इसकी लग लग चुकी है। इस वीडियो को आखिर तक देखना मैं आज कुछ ऐसे टिप सेर करूँगा अगर आप उन्हें फॉलो करते हो तो डेफिनेटली आपकी यह आदत छूट जाएगी। जी हाँ मैं बात कर रहा हूँ पॉन्स के बारे में लेकिन जरा एक बात बताओ आप पॉन्स देखना क्यों छोड़ना चाते हों क्या साइद आपने कहा पॉन्स देखना गलत है लेकिन क्यों गलत है और अगर गलत है तो फिर आप क्यों देखते हो मेरा मुबाइल मेरा तरह की चीजे सोचते हैं और जो गंदी आदते बना लेते हैं ये गलत हैं क्योंकि पॉंस देखकर हम अपने आपको satisfy नहीं कर पाते हैं हमारे पूरवजों को जब कोई problem होती थी तो उसका solution निकालने में काफी समय लग जाता था लेकिन आज हमारे पास internet है जिसमें हम अपनी बड़ी से बड़ी problem का solution भी बस कुछ seconds में निकाल सकते हैं internet की सबसे अच्छी बात तो यही है कि इसमें हर चीज available है जो आप चाहते हो उसके लिए बस कुछ words type करो फिर वो चीज आपके सामने अगर आप कुछ अच्छा करते हो अच्छा सीखते हो तो इसमें आप ही किभलाई है लेकिन बात तब भी गड़ती है जब आप गलत चीजों की और attract होते हो जी हाँ मैं बात कर रहा हूँ जब आप उस तरह की वीडियोज देखते हो और पॉन्स एक इनसान को किस हद तक नुकसान पहुचाती है यह मैंने अपने पिछले वीडियोज में बताया हुआ है आप डिस्क्रिप्सन या आई बटन में क्लिक करके वीडियो देख सकते हैं आप पॉन्स कब देखते हो साइद रात में या जब अकेले होते हो इन्ही सवालों में आपके प्रब्लम का सोलुशन भी है क्योंकि आप ही सोचो ना आप फैमली के साथ बैट कर तो पॉन्स नहीं देखते हो ना अगर आप वाकई अपने इस आदत को छोड़ना चाते हो त दो सबसे पहले इन सब चीजों के बारे में सोचना ही बंद कर दो क्योंकि जितना आप इन सब चीजों के बारे में सोचोगे उतना ही आपका मन इसे देखने का करेगा और फिर आप खुद को रोक नहीं पाओगे इसलिए पहले अपने बोड़ी के गलत आदतों को बद्लो वरना ये आपका माइंड चेंज कर देगा। कभी भी रात में अकेले मत सो। जादा से जादा घर के लोगों के साथ टाइम इस्पेंड करो। जितना जरूरी हो उतना ही मोबाइल और इंटरनेट का यूज करो। फालतु की चीजे इंटरनेट में देखना और सोसल मीडिया पर टाइम वेस्ट करना बंद करो। आप जब तक बिना मतलब के इंटरनेट यूज करते रहोगे आपके दिमाग में बार बार वही सब चीजे आती रहेगी। और फिर आपका माइंड चेंज होने लगेगा। और इसी मोमेंट में अगर आप खुद को नहीं रोकते हो फिर आप इतना उत्तेजित हो जाओगे कि खुद को रोकने का मन ही नहीं करेगा। और दिन प्रति दिन आपका ये जो आदत है ये आप पर हावी हो जाएगा। जितनी भी बाते मैंने अभी आपको बताई आप एक बार इससे फॉलो करके देखो। आपको अच्छा रिजल्ट जरूर मिलेगा।